हलो दोस्तों आप सब का स्वागत है आपके अपने चैनल में दोस्तों आज हम बात करेंगे पपीता और नीमू को एक साथ मिला कर खाने के फाइदे के बारे में दोस्तों आप सब जानते हैं कि पपीता हमारे लिए बहुत फाइदे मन्द है इसमें बहुत सारे प्रोटीन्स ह होते हैं जिसकी वज़य से हमें अमारे शरीर के बहुत सारी समस्याओं से छुटकारा मिलता है लेकिन दोस्तों अगर हम पपीते के साथ नीमू मिलाते हैं तो इससे हमें और भे ज्यादा फाइदे मिलते हैं दोस्तो पपीते और निम्बू को मिला कर खाने से हमारे शरीर में विटेमिन A, विटेमिन B, विटेमिन C, विटेमिन D, फाइबर, पाइपिन एसिड, फासफोरस, पोटेसियम, आइरन, एंटी ओक्सिडन, प्रोटीन, कार्बोहाइडरेट, सोडियम और बहुत सारे कि बहुत सारी समस्याओं से हमें छुटकारा मिलता है, दोस्तो अगर आप इसका निरंतर उप्योग करते हैं, तो इससे आपकी लीवर सही रहती है, यह आपके खाना हजम करने की सक्ती को बढ़ाती है, जिससे आपकी लीवर की समस्या नहीं होती है, साथी यह आपकी बोड सेवन रोजाना करते हैं, तो इससे हमारा ब्लड प्रेशर भी नॉर्मल रहता है, यह हमारे लिए बहुत फाइदे मंद होता है, दोस्तो अगर हम पपीता और नीम्बू को मिला कर खाते हैं, या इन दोनों का जूस मिला कर भी पीते हैं, तो भी यह हमारे लिए बहुत दोस्तों ब्यूटी के लिए भी पपीता और नीम्बू बहुत फाइदेमंद होता है इसको आप रोजाना खा भी सकते हैं और इसे आप अपने चहरे पे भी लगा सकते हैं इसके निरंतर उपयोग से आपकी त्वचा निखर जाएगी और अगर आपके चहरे पर कील मुहासे क दाग धब्बे हैं तो इससे भी छुटकारा दिलाता है पपीता और नीम्बू का मिस्रन दोस्तों अगर किसी को आँखों की रोशनी की समस्या है जैसे बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो बहुत कम उम्र में उन्हें चस्मा लगाना पड़ता है क्योंकि उनकी आँखों की रो करते हैं तो उससे भी छुटकारा मिलता है दोस्तों बढ़ती उमर के साथ आँखों की रोशनी कम होती है अगर इस समय भी अगर आप नीम्बू और पपीते का मिस्रन या फिर पपीते के साथ नीम्बू मिला कर खाते हैं तो आपको इससे छुटकारा मिलता है इसके निरंत में क्यालस्ट्रॉल घटाता है जिससे आप अपनी चर्वी घटा सकते हैं इसके निरंतर उपयोग से आपका मेटोबलिजम अच्छे से वर्क करता है जो कि आपको चर्वी घटाने में मदद करता है दोस्तों अगर आप इसका निरंतर उपयोग करते हैं तो आपको बहुत सारी परेशानियों से छुटकारा मिलता है जैसे पेट की समस्या, आँखों की समस्या, या फिर तुचा की समस्या, पाचन तंत्र की समस्या, इन सारी समस्याओं से आपको छुटकारा मिलता है, साथ ही आपके लीवर को और हार्ट को बहु नमक का उपयोग करें यह आपके सेहत के लिए बहुत फाइदे मन होता है दोस्तों अगर आप इसका जूस इस्तिमाल करते हैं तो इसके लिए आप दो चमच पपीते के रस में एक चमच नीमबू का रस मिलाकर रोजाना सुबक खाली पेट लें ऐसा करने से भी आपको बहुत सारी परेशानियों से छुटकारा मिलता है तो देखा दोस्तों अगर आप नीमबू और पपीते को एक साथ मिलाकर खाते हैं तो आपको कितनी परेशानियों से छुटकारा मिलता है साथ ही यह आपके शरीर के लिए बहुत फायदे मन होता है उमीद करती हूं दोस्तों कि आ पिर आप किसी परिशानी का हल ढून रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट करें दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरेली उपचारों के साथ जिससे आप अपने परिशानियों से छुटकारा पा सकते हैं तब तक के लिए फिट रहे हेल्दी रहे खुश रहे तैंक यूँ